हमेशा से मैं बोलता आ रहा हूँ कि iPhone के अंदर अपने सेगमेंट का बेस्ट कैमरा सेटअप होता है, पर इस बार iPhone 14 को यूज़ करने के बाद मैं अपने ही स्टेटमेंट से कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा हूँ। ऐसा इसलिए क्योंकि iPhone 14 के अंदर one of the worst camera setup है जो कि मैंने आज तक यूज़ किया। इसका कैमरा हद से ज़्यादा बेकार है और ऐसा क्यों, उसके पीछे एक बहुत ही सिंपल रीज़न है। अगर आपको रीज़न समझना है तो सबसे पहले आपको iPhone 14 की साइकोलॉजी समझनी पड़ेगी। अब देखिए, जो iPhone 14 है ये iPhone 13 से काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है, ऐसा काफ़ी सारे लोगों का मानना है, पर ऐसा है नहीं। ये दोनों डिवाइसेस दिखते सेम ज़रूर हैं पर सेम बिल्कुल भी नहीं है। iPhone 14 के अंदर एक्स्ट्रा रैम है, बेटर बैटरी है, बेटर कैमरा है और बेटर परफॉर्मेंस है। तो iPhone 13 से तो ये काफ़ी हद तक सुपीरियर है। और अभी फ्लिपकार्ट की सेल के अंदर कुछ टाइम पहले इसका प्राइस 65,000 तक ड्रॉप हो गया था, जो कि एक सिग्निफिकेंट ड्रॉप है और प्राइस फिर काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी हो जाता है। तो देखिए, सबसे पहले इस फ़ोन को यूज़ करने के बाद जो मैंने चीज़ नोटिस करी वो इसके डिस्प्ले से रिलेटेड है। जब भी मैं इंस्टाग्राम पर रील्स को स्क्रॉल कर रहा होता हूँ तो मैंने एक चीज़ नोटिस करी कि कुछ पर्टिकुलर रील्स पर तो जो ब्राइटनेस है वो कांस्टेंट रहती है और कहीं कहीं ब्राइटनेस ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाती है। इस चीज़ को मैंने कई बार जो है यहाँ पर फेस किया। ये यूट्यूब के साथ भी होता है। अगर आप यूट्यूब के ऊपर वीडियोस देख रहे हो तो कुछ वीडियोस में तो ब्राइटनेस बिल्कुल कांस्टेंट रहेगी, पर कुछ पर्टिकुलर वीडियोस को जैसे ही आप फुल स्क्रीन करोगे तो इसकी ब्राइटनेस ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगी। अब ये डिस्प्ले का कोई भी इशू नहीं है, ये इशू है एचडीआर का। अब बेसिकली iPhone 14 के अंदर एचडीआर का आपको सपोर्ट देखने के लिए मिलता है, यानी कि हाई डायनेमिक रेंज कंटेंट। और जब आप एचडीआर कंटेंट देख रहे हो तो इसकी डायनेमिक रेंज अपने आप इंक्रीज हो जाती है, जिससे ऐसा लगता है कि ब्राइटनेस ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो चुकी है। अब ये एक बग है जिसकी वजह से कुछ एप्लीकेशन जैसे कि यूट्यूब और इंस्टाग्राम एचडीआर को ट्रिगर कर देते हैं, जिसकी वजह से आपकी ब्राइटनेस ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाती है। होपफुली ये बग आने वाले फ्यूचर सॉफ्टवेयर अपडेट में अपने आप ठीक हो जाएगा। इसके अलावा डिस्प्ले के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, कलर्स काफ़ी एक्यूरेट हैं और कलर्स पंची बिल्कुल भी नहीं है, जैसे कि हमें सैमसंग या वन प्लस की डिस्प्ले के अंदर देखने के लिए मिलते हैं। इसके कलर काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रल और नेचुरल लगते हैं। डिस्प्ले के व्यूइंग एंगल्स काफ़ी अच्छे हैं और सनलाइट में भी फ़ोन को यूज़ करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। हालांकि इसके अंदर एक सिर्फ 60 हर्ट्ज़ का पैनल है, पर क्योंकि मैंने iPhone 11 से इसके ऊपर शिफ्ट किया था तो मुझे कोई भी इशू फेस नहीं हुआ। अगर आप एक हायर रिफ्रेश रेट डिवाइस से इस पर शिफ्ट करोगे तो आपको डिफरेंस नोटिस हो सकता है। सच बात बताऊं, अगर आप एक 90 हर्ट्ज़ या 120 हर्ट्ज़ वाले डिवाइस से भी इस पर शिफ्ट करने वाले हो तो आपको सिर्फ ये 2 या 3 दिन तक एबनॉर्मल लगेगा, फिर आप उसके लिए यूजुअल हो जाओगे। उस चीज़ में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है, क्योंकि जो हमारा ब्रेन है वो नई चीज़ों पर बहुत ही जल्दी अडेप्ट हो जाता है। 60 हर्ट्ज़ काफ़ी टाइम तक इंडस्ट्री का स्टैंडर्ड रहा है, तो ये बुरा कहीं से भी नहीं है। अब आप इसको 90 हर्ट्ज़ कर दो, 120 हर्ट्ज़ कर दो या 1000 हर्ट्ज़ कर दो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जब तक आपकी आंखों को ये स्मूथ लग रहा है तब तक ये यूजेबल है। चौंकाने वाली बात यह है कि iPhone 14 हद से ज़्यादा ओवरहीट करता है।
आप इसको यूज़ करोगे तो ओवरहीट नहीं करेगा, चार्ज करोगे तो भी ओवरहीट नहीं करेगा। ये सिर्फ ओवरहीटिंग तब करता है जब आप इसको फास्ट चार्ज करोगे। तो iPhone 14 के अंदर हम लोग 20 वॉट के फास्ट चार्जर से इसको चार्ज कर सकते हैं, पर अगर आप लोग उस पीडी चार्जर को यूज़ करोगे तो आपका iPhone ओवरहीट करने वाला है। ये कॉन्स्टेंटली ओवरहीट नहीं करता, जब आपकी बैटरी परसेंटेज 30 से 60 के बीच में होगी तभी ये ज़्यादा ओवरहीट करता है। उसके अलावा ये एक नॉर्मल स्मार्टफोन की तरह ही हीट करता है। ये हीटिंग प्रॉब्लम मुझे बिल्कुल भी ठीक नहीं लगी, तो इसका एक बहुत ही सिंपल सॉल्यूशन है कि आप स्लो चार्जर यूज़ कीजिए। अगर आप 12 वोल्ट का आईपैड चार्जर यूज़ करोगे या 5 वोल्ट का चार्जर यूज़ करोगे, जो कि पहले एप्पल बॉक्सेस में आता था, तो ये iPhone बिल्कुल ओवरहीट नहीं करता। अगर मैं इसको 5 वोल्ट के चार्जर से चार्ज करता हूँ तो इस फ़ोन के अंदर बिल्कुल भी हीटिंग प्रॉब्लम नहीं है, ये बिल्कुल ठंडा रहता है। और जनरली मैं 5 वोल्ट का चार्जर ही यूज़ करता हूँ, मैं फास्ट चार्जर को ओकेशनली यूज़ करता हूँ। पर अगर आप इसे डेली यूज़ करोगे तो ये ओवरहीट करेगा ही करेगा, जो कि लॉन्ग टर्म में बैटरी हेल्थ को भी डिग्रेड कर देगा। अब इसका जो स्क्रीन ऑन टाइम आता है एक चार्ज के बाद, वो आता है 8 टू 9 आवर्स लाइट यूजेज पर। अगर आप बहुत ज़्यादा लाइट यूज़र हो तो आप 10 घंटे तक इसको स्ट्रेच कर सकते हो, यानी कि 2 दिन का बैटरी बैकअप। और अगर आप एक हैवी यूज़र हो तो फिर भी आपको 6 टू 7 आवर्स का बैटरी बैकअप आराम से मिलेगा, यानी कि सिंगल डे बैटरी बैकअप, जो कि कहीं से भी बुरा नहीं है। फैंसी फीचर आपको इसमें देखने के लिए मिलता है मैगसेफ चार्जिंग, जिसकी मदद से आप अपने iPhone को चार्ज कर सकते हो। और मुझे नहीं लगता कि कोई भी इंसान मैगसेफ चार्जिंग को आज के टाइम पे यूज़ करता है। बहुत ही रेयर यूज़र होंगे जो इसको चार्ज करते हैं, क्योंकि वो आपके iPhone को हीट भी करेगा और स्लो भी चार्ज करेगा। तो सारे लोग वायर्ड कनेक्शन ही प्रेफर करते हैं फ़ोन को चार्ज करने के लिए। आपको याद है वीडियो के शुरुआत में मैंने क्या बोला था कि iPhone 14 का camera setup one of the worst है, जो कि मैंने आज तक यूज़ किया है। इसके पीछे क्या रीज़न है वो मैं आपको समझाता हूँ। देखिए, अगर आपको फोटो के अंदर डिटेल ज़्यादा डालनी है तो आप दो तरीके से डाल सकते हो, या तो आप मेगापिक्सल को इंक्रीज़ कर दो या फिर आप शार्पनिंग को इंक्रीज़ कर दो। अब iPhone के अंदर एप्पल ने जो मेगापिक्सल काउंट है वो इंक्रीज़ नहीं किया। iPhone 14 के अंदर हम लोगों को 12 मेगापिक्सल कैमरा सेटअप देखने के लिए मिलता है। कम मेगापिक्सल यानी कि कम डिटेल्स। अगर आप एंड्रॉयड कंपनीज को देखोगे तो कोई 50 मेगापिक्सल दे रहा है, कोई 100 मेगापिक्सल, और किसी किसी कंपनी ने तो डबल सेंचुरी भी हिट कर दी है। और इतनी ज़्यादा मेगापिक्सल की वजह से जो डिटेल होती है एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा आती है। और iPhone के अंदर मेगापिक्सल काउंट कम है, यानी कि ये डिटेल्स को कम कैप्चर कर पाता है। तो एप्पल ने इसका एक सॉल्यूशन निकाला जिसकी मदद से उनको ना तो मेगापिक्सल काउंट को जंप करना पड़ेगा और उनकी फ़ोटो में डिटेल्स भी आ जाएंगी। वो है पोस्ट प्रोसेसिंग। तो अब क्या होता है, जैसे आप iPhone से फ़ोटो क्लिक करते हो जिनके अंदर 12 मेगापिक्सल कैमरा सेटअप है, तो वहाँ पर होता यह है कि फ़ोटो क्लिक करने के बाद एप्पल सॉफ्टवेयर उसके ऊपर प्रोसेसिंग करता है और प्रोसेसिंग करने के बाद उसके ऊपर एक अलग से सॉफ्टवेयर के थ्रू शार्पनेस को ऐड किया जाता है। ये बिल्कुल ऐसा है कि किसी ने फिल्टर में जाके शार्पनेस वाले स्लाइडर को इंक्रीज कर दिया हो।
अब काफ़ी लोगों को ये अच्छा लग सकता है और काफ़ी लोगों को ये बुरा लगेगा, क्योंकि जो शार्पनेस होती है वो बहुत ज़्यादा आर्टिफिशियल होती है, स्पेशली विथ स्किन टोन्स। अगर आप सेल्फी कैप्चर कर रहे हो या फिर कोई भी फोटो ले रहे हो इन जनरल जहाँ पर स्किन एक्सपोज हो रही है, तो वहाँ पर इस ओवर शार्पनेस की वजह से स्किन का जो टेक्सचर है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है और फोटो देखने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। हर एक फोटो जो आप iPhone 14 से क्लिक करोगे उसके ऊपर एप्पल अपनी पोस्ट प्रोसेसिंग करेगा और उसके बाद ओवर शार्पनेस हो जाएगी और फोटो देखने में बहुत ज़्यादा भद्दी लगती है। एप्पल को ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। जो यूज़र है वो थोड़ा बहुत डिटेल के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर लेगा, पर प्लीज़ उसको आप आर्टिफिशियल शार्पनेस मत लगा के दीजिए। अगर उसको फोटो को शार्पन करना ही है तो वो एडिट करके अपने आप कर सकता है, पर अगर आप उसे सॉफ्टवेयर से ऑटोमेटिकली शार्प करके दोगे तो उसको अनशार्प नहीं किया जा सकता। ये वो रीज़न है जिसकी वजह से मैंने बोला कि इसका कैमरा सेटअप सबसे ज़्यादा बेकार है। हो सकता है iPhone 14 प्रो और 14 प्रो मैक्स के अंदर ये प्रॉब्लम ना हो, वो डिवाइसेस मैंने अभी यूज़ नहीं किए हैं क्योंकि उनके अंदर एक हायर मेगापिक्सल कैमरा है, तो हो सकता है वहाँ पर एप्पल ओवर शार्पनिंग ना कर रहा हो। अभी तक मैं iPhone 11 यूज़ कर रहा था और उसके ऊपर ऐसी कोई भी दिक्कत नहीं थी। मैंने बीच में iPhone 13 भी परचेज़ किया था, उसके ऊपर भी ओवर शार्पनिंग थी, पर वो बहुत सटल थी और उसको कोई नॉर्मल यूज़र नोटिस नहीं कर सकता। पर iPhone 14 के अंदर आप नोटिस कर सकते हो कि आपकी फ़ोटो को डिजिटली शार्पन किया गया है, वरना फ़ोटो की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, डायनेमिक रेंज काफ़ी अच्छी है, कलर्स भी काफ़ी अच्छे हैं और हर एक लेंस के ऊपर नाइट मोड है। तो कैमरा डेफिनेटली फ्लैगशिप लेवल का है, पर जो ओवर शार्पनेस है वो कहीं कहीं फ़ोटो को बहुत ज़्यादा बेकार कर देती है और वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आती। कैमरा के मामले में आपको थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ सकता है, पर वीडियो के मामले में ये iPhone स्टिल किंग है। इसकी जैसी वीडियो आप किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन से रिकॉर्ड नहीं कर सकते। इसकी वीडियो बिल्कुल सिनेमैटिक लेवल की है और आप लिटरली इसे मूवीज़ तक शूट कर सकते हो। एक मूवी शूट भी की गई है iPhone 14 के थ्रू। इसका जो कैमरा सेटअप है वो वीडियो के मामले में बहुत ज़्यादा अच्छा है। वीडियो की क्लैरिटी काफ़ी अच्छी है और आपको कुछ फैंसी फीचर भी देखने के लिए मिलते हैं, जैसे कि सिनेमैटिक मोड और एक्शन मोड। सिनेमैटिक मोड की अगर मैं पर्टिकुलरली बात करूं तो जो उसका ब्लर है वो काफ़ी ज़्यादा नेचुरल है। एज डिटेक्शन एप्पल ने काफ़ी अच्छे से करी है और बिल्कुल पता नहीं चलता कि ब्लर को आर्टिफिशियली ऐड किया गया है। और सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि आप बाद में गैलरी में जाके अपर्चर को कम या ज़्यादा कर सकते हो, यानी कि ब्लर को इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हो। और अगर आपकी वीडियो के अंदर मल्टीपल फेसेस हैं तो आप फोकस को भी शिफ्ट कर पाओगे एडिटिंग के अंदर। ये काफ़ी अच्छा फीचर है। अगर मैं एक्शन मोड की बात करूँ तो एक्शन मोड काफ़ी ज़्यादा ब्रिलियंट है। एक्शन मोड के बिना भी iPhone की वीडियो बहुत ज़्यादा स्टेबल होती है, पर एक्शन मोड के अंदर ये अल्ट्रा वाइड लेंस को यूज़ करता है और आपकी वीडियो अल्ट्रा स्टेबल हो जाती है। मैंने कुछ शॉट्स लिए और देखकर मैं हैरान हो गया। हालांकि एक्शन मोड के अंदर काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ होती है और अगर आपके पास लाइट सफिशिएंट नहीं है तो ये अच्छे से काम भी नहीं करेगा, पर जब ये अच्छे से काम करता है तो रिजल्ट्स बहुत ही अच्छे आते हैं।
परफॉर्मेंस के बारे में बात करके मुझे नहीं लगता कि मुझे अपना या आपका टाइम वेस्ट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत है। ये आप भी जानते हो कि आज के टाइम पे हर एक स्मार्टफोन का हार्डवेयर इतना कैपेबल है कि वो हैवी से हैवी गेम प्ले कर सकता है और आपके डेली टास्क भी बहुत अच्छे से परफॉर्म कर देगा। तो मुझे नहीं लगता कि आज के टाइम पे किसी भी यूज़र को परफॉर्मेंस को सोल क्रेडिट देना चाहिए एक स्मार्टफोन को परचेज़ करते वक्त, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जो कि एक कंप्लीट स्मार्टफोन को बनाती हैं और पूरा यूज़र एक्सपीरियंस आपको देखना चाहिए एक फ़ोन को परचेज़ करने से पहले। आज के टाइम पे कंपटीशन इतना ज़्यादा हो गया है कि परफॉर्मेंस आपको हर एक फ़ोन में एटलीस्ट अच्छी देखने के लिए मिलने वाली है। आप गेम खेल सकते हो, कंटेंट कंज्यूम कर सकते हो, डेली टास्क कर सकते हो, कहीं पर भी कोई भी इशू नहीं आता और हर एक कंपार्टमेंट में iPhone 14 भी एक्सेल करता है। मुझे तो अब डिफरेंस भी समझ में नहीं आता। iPhone 14 भी मुझे उतना ही फास्ट लगता है और जो इससे पहले मैं iPhone 11 यूज़ कर रहा था वो भी मुझे उतना ही फास्ट लगता है। एक दो सेकंड का डिले आता है किसी किसी एप्लीकेशन में उसे ओपन करने के लिए, पर मुझे नहीं लगता कि वो इतनी बड़ी डील है कि आपको हर एक साल अपना iPhone अपग्रेड करना चाहिए। अगर आप एक iPhone परचेज़ करते हो तो आप उसको तीन से चार साल आराम से यूज़ कर सकते हो, उसकी परफॉर्मेंस इतनी अच्छी होती है। और वैसे फ्लैगशिप फ़ोन लेने वाले लोग घंटों घंटों बैठ के गेमिंग नहीं किया करते। अगर आपको गेमिंग ही करनी है तो तीस पैंतीस हज़ार रुपये का आप आईकू का फ़ोन ले लीजिए, उसमें बेस्ट गेमिंग होगी। अगर आप एक iPhone को परचेस करने जा रहे हो तो आप इसको ओवरऑल पैकेज देखिए, ये अच्छा कैमरा है, अच्छी बैटरी है, अच्छी परफॉर्मेंस है। अगर आपके सारे चेक बॉक्स टिक हो जाते हैं तो आप फिर इस iPhone को परचेज़ कर सकते हो। अगर मैं कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करूं तो इस iPhone के अंदर आपको फाइव जी देखने के लिए मिलता है, जो कि आज के टाइम रेज पर है। उसके अलावा इसके अंदर आपको कुछ फ्लैगशिप फीचर देखने के लिए मिलते हैं, जैसे कि I P sixty eight waterproof rating, आप इसको पानी के अंदर यूज़ कर पाओगे और उसी के साथ में आपको वायरलेस चार्जिंग भी मिलती है। ये दो फीचर ऐसे हैं जो कि मोस्टली फ्लैगशिप डिवाइसेस के अंदर ही आते हैं। इसके अलावा आपको इमरजेंसी एस ओ एस भी देखने के लिए मिलता है और सैटेलाइट नेविगेशन भी एप्पल द्वारा यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है। तो मेन क्वेश्चन ये है कि क्या इस iPhone को मैं रिकमेंड करता हूँ? येस, I recommend it. ये iPhone काफ़ी अच्छा है, हो सकता है इसके अंदर कुछ कमियां हों, पर फिर भी जो ओवरऑल पैकेज निकल कर आता है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। फिर भी मुझे लगता है कि iPhone थोड़ा ओवर प्राइस्ड है। अभी एप्पल स्टोर के अंदर जो इसका प्राइस है वो है एटी थाउजेंड और इस प्राइस में आप बहुत ही अच्छे एंड्रॉयड फ़ोन्स को ले सकते हो। हालांकि कुछ सेल्स के अंदर इसका प्राइस सिक्सटी फाइव के तक ड्रॉप हो जाता है और अगर आप एक ऐसी डील ग्रैब कर पाते हो तो फिर वो आपके लिए बहुत ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी वाली चीज़ हो जाएगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को कर दीजिए लाइक, साथ में हमारे यूट्यूब चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्टे टेकी, स्टे कनेक्टेड।